गुड मॉनिंग स्टूडेंट, आज हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, जिसमें हम सबजियों के नाम को पढ़ेंगे और लिखेंगे बच्चों आपको पता है, सबजी हमारे शेरी के लिए कितनी अच्छी होती है और हमें सबजियां खानी चाहिए सबजियां खाने से हमें एनर्जी मिलती है और हम स्वस्थ रहते हैं तो आओ करते हैं कुछ सबजियों के नाम जिनके कुछ चित्र भी दिये गए हैं और हमें इन चित्रों के सामने इन सबजियों के नाम लिखने हैं चित्र आपको इस्रे दिये गए हैं ताकि आप चित्र को पहचानो और उसको पढ़ सको उसके नाम को पढ़ सको जैसे पहला है मतर क्या लिखा बच्चो मिलाके पढ़िए मतर मतर का चित्र दिया गया है मतर हरे रंकी होती है और हम इसके सामने लिखेंगे मुझसे बोलकर मतर म, ट, र, म, टर नमबर दो अ, द, र, क, अद्रक अद्रक का चित्र पहचानी है और इसके सामने लिखिए अद्रक अ, द, र, क बच्चों आपको बोल-बोल के लिखना है अद्रक अद्रक जो की एक सबजी का नाम है नमबर तीन कटहल कटहल बोलिए कटहल कटहल मिलाके पढ़ेंगे तो पढ़पाएंगे चित्र को पहचानी है कटहल का और इसके सामने में लिखेंगे कटहल कटहल नमबर चार शलगम शलगम का चित्र देखिए और मुझसे बोलते भी लिखेंगे श ल ग म शलगम नमबर पांच गा जर गा जर बच्चों देखिए ग में आकी मातरा लगी हुई है तो गा के साथ हमें आक स्वर भी सुनाई देगा गा जर गा जर की चित्र को पहचानी है ये लालर्म की होती है गा जर लिखेंगे ग आकी मातरा गा जर गा जर नमबर छे ट मा टर ट मा टर ट मा टर की चित्र को देखिए ये भी लालरंका होता है और बोल की लिखेंगे आप कोशिश कीजिए चित्र ब्राने की ताकि और अच्छे से रंग भरिए इंको और बोल बोल के लिखेंगे इसको और पढ़ेंगे धन्यवाद झाल झाल